Hello friends, welcome to Quant Study. आज का हमारा चैप्टर है ODD ONE OUT, जो कि रीजनिंग सेक्शन का एक पार्ट है और आज हम इसका करने जा रहे हैं पार्ट टू। शुरू करने से पहले मैं चाहूँगा कि आप हमें हमारे यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए। इसके अलावा हम Facebook और INSTAGRAM पर भी एक्टिव हैं। जल्दी से हमें हर जगह फॉलो कर लीजिए और किसी भी अपडेट को मिस मत कीजिए। पिछले पार्ट में यानी कि पार्ट वन में हमने पढ़े थे ODD ONE OUT based on alphabets. आज हम पढ़ने जा रहे हैं ODD ONE OUT based on words. ये पार्ट शुरू करने से पहले आपकी दो सेक्शंस स्ट्रांग होनी चाहिए, एक जनरल नॉलेज, एक जनरल अवेयरनेस। ठीक है, कहाँ इनका यूज़ आएगा ये चीज़ मैं आपको अभी क्वेश्चंस में दिखाऊंगा। हमारा पहला क्वेश्चन कह रहा है फाइंड ODD ONE OUT, और हमारे पास चार ऑप्शंस हैं, A red, B blue, C yellow, D orange. ठीक है, अब हमें बताना है इनमें से हमें ऑड क्या चीज़ लग रही है। तो हमें पता है कि रेड, ब्लू, येलो और ऑरेंज ये चारों कलर्स हैं, डेफिनेटली ये कलर्स हैं, पर हमें इनमें से ODD ONE OUT ढूंढना है, हमें इनके बीच में सिमिलैरिटी नहीं ढूंढनी। हमें सिमिलैरिटी तो पता चल गई कि ये कलर्स हैं, तो इसमें ODD ONE OUT हमें क्या नज़र आ रहा है कि ऑरेंज एक ऐसा चीज़ है जो कि एक कलर भी है और एक फ्रूट भी है, जबकि रेड, ब्लू, येलो में से कोई भी एलिमेंट फ्रूट नहीं है, ऑरेंज ही एक फ्रूट भी होता है। तो हमारा ODD ONE OUT हमें मिल गया, हमारा ऑप्शन डी ऑरेंज। ठीक है, इसी पैटर्न पे सारे क्वेश्चन सॉल्व होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया डॉलर, पैसो, आउंस, यूरो। ठीक है, अब हमें पता है कि ये क्वेश्चन चल रहा है, डॉलर हमें पता है कि करेंसी होती है। आपने पैसो यूरो नहीं भी सुना हो तो डॉलर तो सबको ही पता है कि करेंसी होती है। आजकल तो गानों में ही, पंजाबी गानों में कितना आ गया हुआ है कि डॉलर की जैसे ये वो डॉलर डॉलर डॉलर, हर जगह डॉलर ही चल रहे हैं। ठीक है, तो आपको पैसों और यूरो नहीं भी पता हो तो आपको एक चीज़ क्लियर होगी कि डॉलर जो है यहाँ पे करेंसी की बात चल रही है। तो अब मैं आपको बता देता हूँ कि ये क्वेश्चन होगा करेंसी के बेस पे सॉल्व। डॉलर, पैसो और यूरो हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज़ की करेंसी है, जबकि आउंस, आउंस एक वेट मेयर करने का पैरामीटर है जो हमें बताता है कि हमारा वेट कितना है। जैसे इंडिया में हम केजीज में वेट मेयर करते हैं, वैसे ही यूएसए में एलबीएस और आउंसेज में हम वेट को मेयर करते हैं। ठीक है, यही पार्ट में आपकी जनरल नॉलेज का टेस्ट होता है। अगर आपको पता होगा कि डॉलर, पैसो और यूरो जो हैं वो करेंसीज हैं, जबकि आउंस एक पैरामीटर है जो वेट को मेयर करता है, तो आप इस क्वेश्चन को ईजिली सॉल्व कर पाओगे। वहीं अगर आपको पता ही नहीं होगा कि आउंस क्या चीज़ है, पैसो क्या चीज़ है, तो आप इस क्वेश्चन में कंफ्यूज हो जाएंगे और आप इसे सॉल्व नहीं कर पाएंगे। ठीक है, तो ODD ONE OUT वर्ड्स के बेसिस पर आपको इस चैप्टर को सॉल्व करने के लिए आपको जनरल नॉलेज और जनरल अवेयरनेस की बहुत ज़रूरत पड़ती है। ठीक है, तो हमारा फाइनल आंसर आ गया C option ounce. Next question है hockey, cricket, volleyball, kho kho, ठीक है। हमारे पास चार ऑप्शन है, इसमें से हमें बताना है कि ODD ONE OUT क्या है। सबसे पहले देखते हैं इनको इनके प्लेयर्स के बेसिस पर जज कर लेते हैं, क्योंकि हमें पता है हॉकी में ग्यारह प्लेयर्स होते हैं, क्रिकेट में भी ग्यारह प्लेयर्स होते हैं। ऑन फील्ड की बात चल रही है, फील्ड की यानी कि जो खेल रहे होते हैं फील्ड पे उनकी बात चल रही है, जो सब्सटीट्यूट बैठे होते हैं उनकी बात नहीं चल रही। हॉकी में ग्यारह हैं, क्रिकेट में ग्यारह हैं, वॉलीबॉल में पाँच प्लेयर होते हैं, खो खो में नौ प्लेयर्स होते हैं एक टीम में। ये सारे के सारे एक टीम की बात चल रही है, टोटल कितने प्लेयर फील्ड में मौजूद हैं उसकी बात नहीं चल रही, एक टीम में कितने प्लेयर होते हैं ये वो चीज़ है, ठीक है। अब देखिए स्टार्टिंग के दो में तो आपको ग्यारह ग्यारह दिख रहा है, पर थर्ड और फोर्थ में फाइव प्लेयर्स और नाइन प्लेयर्स दिख रहे हैं एक टीम में, तो इसका कोई लॉजिक बना नहीं। तो हम इसको किसी और लॉजिक के बेस पे क्रैक करने की कोशिश करते हैं। अब हमें पता है कि हॉकी, क्रिकेट और वॉलीबॉल इन तीन गेम्स में बॉल का यूज़ होता है, जबकि खो खो में किसी तरीके की भी बॉल का यूज़ नहीं होता। तो खो खो एक ऐसी चीज़ है जो इन तीन स्पोर्ट्स से खुद को ODD ONE OUT कर देती है। क्यों? क्योंकि उसमें कोई बॉल यूज़ नहीं हो रही। तो खो खो ही हमारा हो जाएगा फाइनल आंसर और हमारा odd one out. Next question आ गया ईगल, कीवी, ईमू और ऑस्ट्रिच, ठीक है। अब हमें पता है कि ये चारों चीज़ें जो हैं एक सेम कैटेगरी को बिलोंग करती है, जो कि है बर्ड्स की कैटेगरीज, ठीक है। पर हमें सिमिलैरिटी नहीं दिखनी, हमें ODD ONE OUT देखना है। तो हमें पता है कि ईगल उड़ती है, कीवी नहीं उड़ता, ईमू भी नहीं उड़ता और ऑस्ट्रिच भी नहीं उड़ता। ये दोबारा वैसा क्वेश्चन आ गया जिसमें आपकी जनरल नॉलेज अच्छी होनी चाहिए, आपको पता होना चाहिए कि कीवी क्या है, ईमू क्या है और ये उड़ते हैं या नहीं उड़ते हैं। ईगल और ऑस्ट्रिच तो हर किसी ने सुना होता है, पर कीवी और ईमू तो ये दो ऐसे बर्ड्स हैं जिनके बारे में ज़्यादातर लोगों ने नहीं सुना होता। और हमें ये भी पता होना चाहिए कि इनकी क्या क्वालिटी है जो इसको ODD ONE OUT नहीं बना रही या बना रही है। तो इस क्वेश्चन को हमने फ्लाइंग के बेसिस पे डिटेक्ट कर लिया कि इसमें ODD ONE OUT क्या होगा और हमारा ऑप्शन ए होगा इसमें ODD ONE OUT जो कि है ईगल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन इस टाइप के भी आ सकते हैं। ऐसे क्वेश्चन मैंने आपको एनालॉगी में करवाए हुए हैं, जिसमें क्या होता था, ये जो बीच में जो दो डॉट्स जैसे दिख रहे हैं, जो जिसको हम कॉलन कहते हैं, तो ये पहले और दूसरे एलिमेंट के बीच में एक रिलेशनशिप बताते थे। मैथ्स में ये चीज़ रेशो के लिए यूज़ होती है और रीजनिंग में ये चीज़ दो एलिमेंट्स के बीच एक रिलेशनशिप बनाने के लिए यूज़ होती है, ठीक है। जैसे कि हमारे पास ऑप्शन है काउ और कॉफ, तो इनमें क्या रिलेशन है कि एक एडल्ट है दूसरा बेबी है। वैसे ही बी ऑप्शन आ गया डॉग और बिच, सी लाइन और कब, डी इंसेक्ट और लार्वा। तो हमें इसमें देखना है कि हमारा ODD ONE OUT कौन है। अब हमने इनका रिलेशन बनाया, कऊ और कॉफ में आता है एडल्ट और बेबी का, डॉग और बिच में आता है मेल और फीमेल का। ये दोनों यहीं पर अलग हो गए, पर आगे कंटिन्यू करते हैं जो कि हमें बताएगा कि इन दोनों में से राइट ऑप्शन कौन हो सकता है।
थर्ड आ गया लाइन और कब, इसमें भी एडल्ट और बेबी का रिलेशन है, इंसेक्ट और लार्वा में भी एडल्ट और बेबी का रिलेशन है। तो हमें यहाँ पे हमारा क्लियरली ODD ONE OUT हमारा मिल गया हुआ है, जो कि है हमारा ऑप्शन बी डॉग और बिच। क्यों? क्योंकि इसमें एडल्ट और बेबी नहीं, इसमें मेल और फीमेल का रिलेशनशिप बन रहा था, ठीक है। हमारा ODD ONE OUT आ गया option B which is dog and bitch. Next question कह रहा है कि विस्की, कोल्ड ड्रिंक, मिल्क और बियर में से हमें ODD ONE OUT बताना है। ये तो क्वेश्चन देखते ही आपको पता चल गया होगा कि इसमें ODD ONE OUT कौन है। कैसे? कि विस्की, कोल्ड ड्रिंक और बियर जो है वो आर्टिफिशियल होती हैं, है ना, उन वो नेचुरल तो नहीं होती। आपने कभी देखा तो नहीं होगा कि किसी ह्यूमन से या फिर किसी एनिमल से या फिर किसी नेचुरल रिसोर्स से हमें विस्की के झरने मिल रहे हैं या कोल्ड ड्रिंक्स के झरने मिल रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं होता, ठीक है। पर मिल्क जो है एक नेचुरल एलिमेंट है, यानी मदर जो है वो मिल्क को क्रिएट करती है, तो हम इसे नेचुरल की कैटेगरी में डालते हैं, जबकि विस्की, कोल्ड ड्रिंक और बियर जो है वो आर्टिफिशियल है। यही एक क्वालिटी है मिल्क की जो उसे बाकी तीन एलिमेंट से ODD ONE OUT बनाती है। तो हमारा इसका ऑप्शन आ गया सी। नेक्स्ट आ गया क्वेश्चन हमारा शफाली वर्मा, रानी रामपाल, हिमा दास, कृति सेनन, ठीक है। अब इस क्वेश्चन को देख के काफ़ी बच्चों के होश उड़ गए होंगे, क्योंकि ये कौन है, हमें कृति सेनन तो सबको पता होगा क्योंकि टीवी देखते हैं, हिमा दास भी आजकल काफ़ी लोगों को पता चल रहा होगा क्योंकि एड्स में आ रही हैं, पर शफाली वर्मा और रानी रामपाल का जिक्र बड़ा कम होता है। अब मैं आपको बताऊंगा कि इसमें ODD ONE OUT कौन है। तो सबसे पहले चीज़ हमने देखा कि ये किस फील्ड को बिलोंग करती है। शफाली वर्मा हमारी वुमेन इंडियन क्रिकेट टीम की सबसे यंगेस्ट प्लेयर है और ये काफ़ी रिकॉर्ड्स में रह चुकी हैं। अगर आप करंट अफेयर्स पढ़ते होंगे तो आपको इनके बारे में पता होगा। वहीं रानी रामपाल हमारी इंडियन वुमेन टीम हॉकी की कैप्टन है और काफ़ी वर्सेटाइल प्लेयर हैं। हिमा दास तो आजकल सभी जानते होंगे, वो तो एड्स में भी आ रही हैं और इंडिया की one of the best athletes हैं, ठीक है। Option D Kriti Sanon India की एक काफ़ी अच्छी एक्ट्रेस हैं और आजकल काफ़ी ज़्यादा ये ट्रेंडिंग चल रही हैं हमारे बॉलीवुड मूवीज़ में और काफ़ी ज़्यादा दिखने को मिलती हैं। अब हम देखेंगे कि ये तो चारों के चारों ऑप्शन सेम फील्ड को बिलोंग नहीं करते, तो हम इनकी कैटेगरी पे आएंगे। क्रिकेट जो है स्पोर्ट्स है, हॉकी भी स्पोर्ट है, एथलीट होना भी एक स्पोर्ट्स में ही आता है, ओलंपिक्स वगैरह जो होते हैं स्पोर्ट्स के रिलेटेड होते हैं। वही हमारा ऑप्शन डी जो है, जो एक्ट्रेस है वो सिनेमा को बिलोंग करती है। तो हमारा जब हमने इन फील्ड को कैटेगरी में डिवाइड किया तो हमारे तीन ऑप्शंस सेम आ गए, चौथा ऑप्शन अलग आ गया, तो हमारे पास यहीं से हमारा ODD ONE OUT आ गया, ऑप्शन डी कृति सेनन।
तो यही एक वजह थी जिसके लिए मैंने स्टार्टिंग में ही आपको बता दिया था कि ऐसे क्वेश्चंस के लिए आपकी जनरल नॉलेज और जनरल अवेयरनेस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसी के साथ हम अपना ODD ONE OUT चैप्टर का पार्ट सेकंड ख़त्म करते हैं। तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thank you.